श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी दर्शकों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, मार्गशीर्ष माह में गुरु प्रदोष आ रहा है। गुरु प्रदोष 17 दिसंबर के दिन है। यह गुरुवार के दिन आ रहा है, इसलिए इसे गुरु प्रदोष के नाम से जाना जाएगा। ऐसे में हम भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए अगर कुछ कार्य करते हैं, कुछ उपाय करते हैं, तो भगवान शिव की असीम कृपा हमें प्राप्त होती है। हमारे जीवन में अगर कोई कष्ट है, कोई परेशानी है, तो भगवान शिव बड़े ही भोलेनाथ है। वह हमारे सारे कष्ट दूर करेंगे और हमारी मनोकामना को, हमारी कामना को अवश्य ही पूर्ण करेंगे। आपकी कोई मन की मुराद है जो बहुत समय से अटकी हुई है, पूरी नहीं हो पा रही है, ऐसे में आप गुरु प्रदोष के दिन मैं आपको एक उपाय बताऊंगी। वह उपाय करने से भगवान शिव अति प्रसन्न होंगे और वह आपकी कामना ज़रूर पूर्ण करेंगे। आपकी मनचाही इच्छा की कामना को अवश्य ही पूर्ण करेंगे। आपको प्रदोष काल में भगवान शिव के मंदिर जाना है। प्रदोष काल प्रदोष काल का समय है पाँच बजकर शाम के समय पाँच बजकर सत्ताईस मिनट से रात्रि आठ बजकर ग्यारह मिनट तक। प्रदोष काल में आपको यह उपाय करना है। आपको क्या करना है, आपको शिव मंदिर जाना है और शिव मंदिर जाने से पहले आपको बेलपत्र लेनी है। आपको बेलपत्र लेनी है। आप ध्यान रखें कि साफ बेलपत्र हो, टूटी फूटी कटी फटी ना हो। आप उस साफ बेलपत्र को ले लें और उस पर लाल चंदन से ओम लिख दें। लाल चंदन से जो बीच वाली पत्ती है उस पर ओम लिखें और वह उल्टी साइड, जिस साइड से आपने लिखा है उस साइड से शिव जी पर अर्पित कर दें और एक दिया अवश्य लगाएं आप शिव जी के मंदिर में। और वहीं शिव जी के मंदिर में बैठकर आपको ओम नमः शिवाय का जाप करना है। करीब 108 बार आपको यह मंत्र का जाप करना है। आप देखेंगे भगवान इतने प्रसन्न होंगे आपसे कि आपके जीवन में अगर कोई भी परेशानी चल रही है, कोई भी विपदा से अगर आप जूझ रहे हैं, तो वह आपकी सारे कष्ट हर लेंगे, आपकी सारी परेशानियां हर लेंगे, आपके सारे दुख हर लेंगे। आपको बस यह छोटा सा कार्य करना है। आप देखेंगे कि आपकी जो भी मन की मुराद है, आपकी हर मनोकामना पूर्ण होंगी यह करने से। आप प्रदोष काल में यह छोटा सा कार्य अवश्य करें। शिव मंदिर जाकर शिव जी को बेलपत्र अर्पित करें, उनके समक्ष दिया लगाएं और वहाँ बैठकर ओम नमः शिवाय मंत्र का आप 108 बार जाप करें। ऐसा करने मात्र से आपके सारे कष्ट दूर होंगे और आपकी हर मनोकामना पूर्ण होंगी। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दर्शकों, अगर आपको मेरा यह उपाय या वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के साथ प्रेस कर लें, जिससे मेरा जो भी नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव।